Hi my dear student, how are you. मेरे प्रिय बच्चों, आज हम क्लास टेंथ मैथमेटिक्स चैप्टर है सर्किल, उसका प्रमेय नंबर एक है, उसको हम देख रहे हैं। देखिए प्रमेय में कह रहा है वृत्त के किसी बिंदु पर बनी स्पर्श रेखा उस स्पर्श बिंदु से होकर गुजरने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। देखो अब इसमें क्या दिया है, प्रमेय में हमको दिया है ओ केंद्र वाले वृत्त में एक्स वाई वृत्त की स्पर्श रेखा, पी स्पर्श बिंदु तथा ओ पी क्या है, वृत्त की त्रिज्या है। यह हमको इतना दिया हुआ है। हमको सिद्ध करना है ओ पी जो है लंब है एक्स वाई पे। इसको सिद्ध करने के लिए हमें इस फिगर में थोड़ी सी रचना करनी होगी। हम क्या करेंगे, ये जो एक्स वाई स्पर्श रेखा है इसी रेखा पर हम एक बिंदु क्यू ले लेते हैं और वृत्त के केंद्र ओ से हम इस क्यू को डॉटेड लाइन से मिलाते हैं। यहाँ पे हम देखते हैं जब हमने ओ को क्यू से मिलाया तो जो ओ क्यू रेखा है इस वृत्त की परिधि को पॉइंट एम पर ये काट रही है। तो हम लिखेंगे रचना में वृत्त की स्पर्श रेखा एक्स वाई पर एक अन्य बिंदु क्यू लिया तथा वृत्त के केंद्र ओ से क्यू को मिलाया। ओ क्यू वृत्त की परिधि को बिंदु एम पर काटती है। इतना हम लिख देंगे। अब हम ओ पी लंब एक्स क्यू को सिद्ध करने के लिए क्या करेंगे, हम ज्यामिति के एक नियम का प्रयोग करेंगे। ज्यामिति का एक नियम होता है कि यदि कोई पॉइंट ओ से किसी रेखा एक्स वाई मान ले हैं, ठीक, किसी रेखा एक्स वाई पर यदि हम इसको मिलाएँ इस पॉइंट ओ से, ठीक, तो जो इसकी सबसे कम दूरी होगी, इस रेखा से इस बिंदु की जो सबसे कम दूरी होगी वो क्या होती है, वो इस रेखा पर लंब होती है। तो इसी नियम का हम करेंगे यहाँ पे प्रयोग और इसको हम सिद्ध करेंगे। इस नियम का प्रयोग करके हम क्या दिखा देंगे, हम दिखा देंगे कि जो ओपी रेखा है, ठीक, ओपी एक्स वाई पे जो कि वृत्त के केंद्र उसे मिलाई जा रही है एक्स वाई रेखा पर, ठीक, वो जो है ओ क्यू से छोटी है और जब ओ क्यू से छोटी आ जाएगी ओपी तो हम इसको दिखा देंगे कि क्या है कि ओपी जो है लंब है एक्स वाई पे। देखो उपपत्ति में हम दिखाते हैं, ये उपपत्ति, उपपत्ति में हम क्या देख रहे हैं, ओपी बराबर ओ एम, एक ही वृत्त की त्रिज्या है, यहाँ से देखो। फिर नेक्स्ट लाइन में हम क्या देख रहे हैं, ओ एम जो है छोटा है, ओ एम छोटा है ओ क्यू से, चूँकि ओ क्यू जो है वो मिलकर बना हुआ है O M plus M Q से, ओ क्यू मिलकर बना हुआ है O M plus M Q से। तो जब ओ क्यू दो चीज़ों से मिलकर बना हुआ और किसी एक चीज़ के बराबर हम करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो छोटा हो जाएगा। जैसे मान लें हम आठ मिलकर बना हुआ है सिक्स प्लस टू से, तो यहाँ पे हर कंडीशन में चाहे उसको हम सिक्स लें या टू लें, दोनों क्या होंगी, आठ से छोटी होंगी। तो उसी प्रकार यहाँ पे ओ क्यू जो है क्या होगा, O M plus M Q से हमेशा क्या होगा, बड़ा होगा। और ओ एम या एम क्यू अगर हम बार बार कहीं पे भी लें क्या हो जाएंगे, वो हमेशा ही छोटे होंगे।
ठीक है, ओ क्यू से। तो यहाँ पे हम फिर देख रहे हैं जो है ओ पी बराबर है ओ एम के, तो यहाँ पे जब ओ एम छोटा है ओ क्यू से तो ओ पी भी क्या हो जाएगा, ओ भी छोटा हो जाएगा ओ क्यू से। ठीक, अब हमने यहाँ पे सिद्ध कर दिया कि जो ओ पी है ओ क्यू से छोटा है, इसलिए क्या हो जाएगा, इसलिए वृत्त की स्पर्श रेखा एक्स वाई पर बिंदु ओ से जो सबसे छोटी दूरी है वो ओ पी है। ठीक, अतः क्या हो जाएगा, अतः ओ पी लंब एक्स वाई, ये हमारा सिद्ध होगा। हमको यही सिद्ध करना था इसमें। अगर हम इस एक्स वाई रेखा पर और कहीं भी कोई पॉइंट लें, ठीक, फिर ओ से उसको मिलाएं तो क्या होगा, ओ हमेशा जो होगी ओ पी से बड़ी होगी, जो सबसे कम दूरी होगी एक्स वाई रेखा से, ठीक, ओ ओ पी ही होगी। अतः क्या हो जाएगा, ओ पी जो है लंब है एक्स वाई पे। इत सिद्धम। Thanks for watching this video. धन्यवाद।